नमस्कार मैं हुदीब काकडे आप देख रहे हैं MB Live और कल आप सभी के सामने जो सुसाइड की घटना उजागर हुई है उसी के सामने एक महत्पुन अपडेट लेकर आज मैं आपके सामने खड़ा हूँ पुलिस पुशासन हमारे साथ हमारी सेवा के लिए लो आन ओर्डर मेंटेन करने के लिए मौजुद होता है लेकिन जिस सुसाइड केस में पूरी तरह से सुसाइड नोट हाथ में है आत्मात्या किसी भी संधिक तरीके से नहीं क्लियर वे में हुई है और सारा घटना करम आख है आज तकरिवन 24 घंटे से ज़ादा समय यहाँ पर बीच चुका है सवाल ये बनता है कि 24 घंटे के बाद भी वहाँ FIR क्यों नहीं दर्ज हुई MB Live का सवाल आप दशकों से भी है अगर ऐसी कोई घटना हमारे आसपास होती है तो हम सबसे पहले पुलिस की पुहार करते हैं लेकिन अगर समाज के रक्षकों में से कुछ रक्षक मैं लाइन फिर से दोह राता हूँ कुछ रक्षक हर कोई रक्षक भक्षक नहीं हो सकता ले मृतक है रमेश पाठक इन रमेश पाठक ने पूरा वाक्या यहाँ पर बया किया है अब यह कितना सही है कितना गलत यह जाच की बात है इसमें जाच होगी और जाच के बाद सारी घटना करम सामने आएगी लेकिन इसमें जिस शक्स का लालू नामक शक्स का और जिस पुलि उन्हां बहुत बड़ा होता है, it is almost like a murder, तो ऐसी सारी चीज़ों में FIR क्यों नहीं हुआ, ये सवाल बनता है, खबर ये भी आई है, सुत्रों के मुताबिक मीरा भाहिंदर के जितने उत्तर भारतिय नगर सेवक है, जो सरोपक्षी हो सकते है, वो उत्तर भारतिय नगर सेवक फिलाल पूरी तरह से ताकत के साथ मीरा भाहिंदर के भाहिंदर पच्छिम पुलिस थाने पर मोर्चा ले जान ना कोई कैमरा और बाइट के सामने आके किसी भी तरह का बयान देने के लिए तयार है अब ऐसे मौके पर जनता करे तो क्या करे जम्रुतक परिवार है रमेश पाठक उन परिवार के लोग क्या करे उनके घर का तो व्यक्ति चला गया है लेकिन अब क्या उनको आने वाले समय में न्याय मिलेगा अगर मिलेगा तो कितने जल्दी और कितने लेट हम हाली में देख रहे हैं पूरे भारत में जिस तरह से पुलिस को लेकर अलग-अलग घटनाय सामने आई है एक जगा पर हैदराबाद में हमने एंकाउंटर के बाद पूरे भारत ने पुलिस पर सरहाना की तो वही जामिया मिला में पुलिस जिस तरह से दिल्ली में बरताव कर रही है उसको लेकर उन पर कई आलोसना भी हो रही है वहाँ सीतापूर में पुलिस पर हमला हो रहा है इतनी सारी घटनाव में पुलिस मौजुत होने के साथ साथ मीरा भाइंदर के इस सुसाइड केस में जब एक पुलिस करमचारी का नाम आता है आला कि वो नीजी चीज भी हो सकती है लेकिन फिर भी कि आप बागी के पुलिस करमचारी अपने साथी को बचाने की कोशिश कर रहे है ये सवाल तो यहाँ पर जायज बनता है थोड़ी देर बाद हमारी टीम आपसे जुड़ेगी और आपको वहाँ पुलिस चौकी से अपडेट डेगी कि नगर सेवकों की वहाँ पर विजिट के बाद क्या हुआ है तब तक मैं आपसे सवाल करना चाहता हूँ कि जो सुसाइड केस है इसके बाद अगर सुसाइड नोट में क्लियरली मेंचन आता है जो की एविडेंस पुलिस की और से बरामत किया गया यह किसी की दूसरे की लिखावट नहीं है यह पुलिस के सोर्से से निकाली गई सुसाइड नोट है अगर उसमें पुलिस कर्मचारी का नाम क्लियर कट आता है तो क्या वहाँ पर F.I.R. करकर दोशियों को गिरफतार कर आगे की कारवाई करना जायज है या नहीं है सवाल आपसे है आप कमेंट करके जरूर बताइए आप बाकी के अपडेट के लिए देखते रहे हैं कैमेरामन प्रणवसावन के साथ दीप काकडे M.B.Live